केंद्रे सरकारे समगरे देशमार नागरिकु ताना संशोंत्यों टाइगों इदले के CEE लागू करे ओछे आ अंगे केंद्रे गुरुमत्री अमिती शाहे पहली बार इंटर्विय आप्यों शे आ इंटर्विय मा तेवे कईउचे के काईदो क्यारे पाचो खेंचवामा आवशे नहीं आने भाजबनी आगेवानी वाडी सरकार तनी साथे क्यारे समाधान नहीं करें तमने वदुमा कईउ कि देशमा भारत्य नागरिक्ता सुनिश्चित करवी ए अमारो सार्वो बोम अधिकार छे आमे आना उपर क्यारे समाधा नहीं करिये औने CAA क्यारे पाचो खेंचिलिवामा आवशे नहीं इंटर्वीमा अमी शाय भारत गट बंदन उपर प्रहार करता कईउ कि भारत गट बंदन जाने छे कि ते सत्तामा नहीं आवे CAA BJP लावी छे अने नंद्र मुदिनी सरकार लावी छे तेने रद करू अर्षक्या छे अमें समगरत देश मा तेना वीशे जाकरूती फैला वीशू जीती जे लोको तेने रद करवा मागे छे तेमने स्थान ना मड़े कैंदरे मंतरी CAA 11 बंदारणी होवाना आरोप्पन ने फगावी दिदा छे अमित शानों कैऊचे कि आना दी बंदारणी जुगवाईयों नो उलंगन थतो न थी मोदी की हर गैरेंटी पूरी होनी है मैंने कहा 41 टाइम 41 बार अलग-अलग मंचों से इसके बारे में मैंने डीटेल बात करी है कि इस देश के अलसंख्यप माइनोरिटी या तो किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि CAA में किसी की नागरिक्ता लेने का प्रावधानी ही नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी ने 2019 में अपने घोशना पत्र में कहा है कि हम CAA लेकर आएंगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश के जो सरनार्थी है उनको नागरिक्ता देंगे तो भारतिय जन्ता पार्टी का एजन्डा बहुत स्पस्ट है और वो एजन्डे के आधार पर हमें बहुमत मिला है 2019 में ही ये बिल संसत के दोनों सदनों ने पार कर दिया उसके बाद कोविड के कारण थुड़ा लेट हुआ अब टाइमिंग का क्या महतो है सरकार ने अपनी विल चुने जाने से पहले अभीव्यक्त कर दी है चुनने के बाद फश्ट प्राविटी में पहले ही साल में दोनों सदनों से इस कानून को माननेता मिल गई है रूल्स फॉर्मालिटी है अब टाइमिंग का या पोलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है अब विपक्स तुरुष्टी करण की राजनीती करकर एपीस्मेंट की पोलिटिक्स करकर वाट बैंक को कॉंसल्डेट करना चाहता है